हे राम औरों को तो प्रतिक्षा पत्धर बना देती हैं मैं तो पत्थर बन कर भी तुम्हारी प्रतिक्षा कर रही हूं औरों की नेत्र तो किसी की रात तक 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 ते पत्रा जाते हैं परंदू, मैं तो न जाने कब से तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हूँ अब तो आजाओ, हे राम, मुझ दुख्यारी अबला के दुख का अंत कर दो धन्य है, वायू का ये जुंका, जो मुझ तक तुम्हारी कमर्चरणों की धोल की सुगंद लाया है तुम आ रही हो, तुम अवश्या रही हो, मुझ दुख्यारी के दिन फिरने वाले तुम मेरे कल्यान के लिए, मेरे समी पा रही हो फेरा, फेरा रतरो को सारा दे आज हम यहीं विश्राम करेंगे बुर्देव, इस उजड़ेव आश्रम में, क्या यह स्थान विश्राम के लिए उचित रहेगा? यह सबसे उत्तम स्थान है शिश्राम हम यहां नहीं आएं यह जड़ावा आश्रम स्वायम हमें यहां कीच लाया है हेरा, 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 हेरा यह मुझे कौन पुकार रहे है गुरुदेव? तुम्हें यह बुकार रहे है शिश्राम और ना जाने कब से बुकार है तो यह तो पाशान की प्रतिमा है गुरुदेव? हाँ, है इस प्रतिमा को अपने चरण से सभर्ष कर दुशिश जी? इस पत्थर की मूर्थी को अपने चरणों से शोब गुरुदेव गुरु के आदेश पर प्रशन चिन लगाना ना तो शेश्र को शोबा देता है और ना ही उसका अधिकार है किन्तु है गुरुदेव नारी पत्थर की भी हो तब भी आदर सम्मान के योग्य होती है उसे चरणों से छूना महापाप है मुझे नारी के इस अनादर का साहस नहीं हो रहा है गुरुदेव नारी के प्रती तुम्हारी पवित्र भावना जानकर मैं गगद हो गया शेश्र मुझे ऐसे शेश्र पर घर्व है मैं स्वैम किसी को नारी का अनादर करने की अनुमती नहीं दे सकता परन्तु ये एक विचित्र वडमना है केस नारी का कल्यान इसी में निहित है इसे अपने पैरों से छोकर तुम इसका अनादा नहीं इसका उद्धार करोगे पुत्र कौन है ये देवी ये दुख्यारी अबला प्रिशी गौतम की पत्नी अहिल्या है भेर अप्राध होकर भी न जाने कपसे पत्थर बन जाने का दंड भोग रही है पात दुखत है इसकी कथा देखा देखा अपने चंद्रदेव कितनी सुंदर नारी है अहल्या कि दिवरज आप चाहते क्या है मैं मैं उसे पाना चाहता है तो क्या उसे पा लेना आपके वश में है हां यदि तुम मेरी साहता करो तो मैं मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हें कल अपने खिती से हटने के निरधारत समय से पहले कुछ समय के लिए आकाश्त लुक्त होना होगा ये क्या भूर हो गई और आज मेरी आँख नहीं खुल पाई मुझे भी आश्चर है स्वामी आज रात इतनी शीक्र कैसे ढल गई मैं अभी आती हूँ स्वामी बताएंच आप इतना शीकल के लोट आए छो शीक्र में बाताया ना आप इतना शीक्र के लोटाएँ कि सुर्यदेव के दर्शन को जाते जाते मुझे आपके मुक्षचंद्र का ध्यान आ गया कि मैं विचलित हो उटा है कि स्वामी कि यह आज आपको क्या हो गया है कर यह लिए है कि आप किसी बाते कर रहे हैं आपने तो है अपनी सारी इंद्रियों को अपने वश में कर लिया है तो मेरे सैयम तूड़ गया है देवी आपके परन मुझे सब कुछ बुला दिया है में आपकी सुंदर्ता कि आपके यॉवन ने मुझे सब कुछ है कि मुझे और व्याकुल ना कीजिए अपने अधुलों की मदिरा से मेरी प्यास पुझा दिजिए अरे यह क्या चंदरदेव परंदु यह चंदरदेव कहां लुप्त हो गये थे अभी तो सूर्योदय में विलंब है मुझे आश्रम लौट जाना चाहिए तो यह कौन है दुष्ट कौन है तू अपना वास्तविक रूप दिखा मुझे तो यह तू है इंद्र जा मैं तुझे शाब देता हूँ कि जिस वास्ता ने तुझे यह पाप करने पर विवश्च किया था तू आज के उपरान तुसके योग यही नहीं रहेगा दूर हो जा मेरे सामने से दूर हो जा मुझे शमा ख़दीशिय स्वामी शमा कदापी नहीं तेरा शरीर अववित्र हो चुका है तेरी आत्मा अववित्र हो चुकी है जा मैं तुझे शाब देता हूँ इफिक्षन तु पथर बन जाओ अब जब तक तुम इसे अपने चड़नों से सपर्ष नहीं करोगे यह यूही पाशान की मूर्थी बनी रहेगी इसके कल्यान के लिए तुम्हे मेरे आदेश का पालन करना हो गशिश जो आग क्या देवी मेरे लिए नारी हर रूप में माता समान है मैं आपको अपने चड़नों से सपर्ष करने की दृष्टता करने जा रहा हूँ ख्यमा कीजिएगा अचरज भयो जगत में भारे शाप मोक्त भाई अबलानारी पावन चरन राम को लागा रिश्य पतने पाहन तन त्यागा रिश्य पतने पाहन तन त्यागा हे दुखी जनों का दुख मिटाने वाले राम हे संकट के मारों का संकट मिटाने वाले राम हे दुख्यारों को तारने वाले राम हे पापियों का उदार करने वाले राम इस अबला को शाप से मुक्ति दिला कर आपने जो इस पर उपकार किया है उसके लिए आपको कोटी कोटी धन्यवाद नहीं देवी आपके साथ गोर अन्याय हुआ था मुझे अपार हर्ष है कि अब आपको न्याय मिल गया है मुझे आशा ही नहीं विश्वास भी है कि अब तक महर्षी गोतम को भी अपनी भूल का अभास हो चुका होगा किन्तो वो भी विवश्थ है देवी क्योंकि नब्स से तूटा हुआ तारा दनुश से निकला हुआ बान एवं मुख्ष से निकला हुआ शाप लोटाया नहीं जा सकता केवल उसका दंड भोगा जा सकता है पश्चा ताप की अगनी में जलना भी तो दंड ही है देवी महर्षी अब तक उस अगनी में जल चुके होंगे गुरुवर यदि इस उजार स्थान पर मुझे लाने का यही उद्देश था तो वो पूरा हुआ अब हमें यहां से प्रस्थान करना चाहिए निशिस रेष्ट